रात को सोते समय अगर आप फिटकरी और गुलाब जल को इस तरीके से अपने चेहरे के ऊपर लगाते हो तो ये हमारे चेहरे के ऊपर बढ़ती उम्र के लक्षणों को कम कर सकता है। हमारे चेहरे के ऊपर अगर ओपन पोर्स बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, जिसकी वजह से हमारी एज ज़्यादा दिखाई देती है, क्योंकि जब हमारे चेहरे के ऊपर ओपन पोर्स होते हैं तो हमारा चेहरा ढीला दिखाई देता है, लटका हुआ दिखाई देता है। ये ओपन पोर्स को श्रिंक करेगा, जिससे हमारी स्किन अपलिफ्ट दिखाई देगी, चिकनी दिखाई देगी और इसके साथ साथ ये हमें हमारे चेहरे के अनचाहे बालों से छुटकारा दिला सकता है। ये हमारी स्किन टोन को एक सार करता है, ये हमारे रंग को साफ करता है, जिससे हमारा चेहरा ब्राइट दिखाई देता है, फ्लॉलेस दिखाई देता है। और अगर चेहरे के ऊपर अर्ली साइन ऑफ एजिंग आने लग गए हैं, यानी कि आपकी एज अभी कम है बट आपके चेहरे के ऊपर उम्र के लक्षण दिखाई देने लग गए हैं, तो ये उसको रिड्यूस करके आपकी स्किन को यंग बनाने में आपकी पूरी हेल्प करेगा। तो देरी के बिना बढ़ते हैं अपनी रेमेडी की तरफ। इस रेमेडी को बनाने से पहले मैं आप सभी को अपना एक छोटा सा इंट्रो दे दूं। मेरा नाम है SUNITA SAINI और इस चैनल का नाम है beauty with nature by SUNITA SAINI। आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग खुश होंगे। तो देरी के बिना बढ़ते हैं अपनी इस रेमेडी की तरफ। तो इस खूबसूरत रेमेडी को तैयार करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए यहाँ पर फिटकरी का पाउडर, यानी कि alum का पाउडर। फ्रेंड्स, आपको फिटकरी मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। आपको ये बर्फ़ी के टुकड़े में भी मिल सकती है या एक गांठ के रूप में भी मिल सकती है। आपको जो भी मिल जाए आप वो वाली फिटकरी ले लें। फिटकरी आपको दो तरह की मिलेगी, एक तो रेड फिटकरी मिलती है और एक वाइट। आपने वाइट वाली लेनी है क्योंकि वाइट वाली हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है। हमने फिटकरी को लेकर उसको अच्छे तरीके से कूट के उसको छान लेना है, पाउडर बना लेना है। देखिए मैंने भी पाउडर बनाकर रखा हुआ है। हमने यहाँ पर लेना है फिटकरी का चुटकी भर। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपने फिटकरी की मात्रा का पूरा ध्यान रखना है। चुटकी भर फिटकरी लेनी है क्योंकि हम फिटकरी को डेली यूज़ करेंगे तभी हमारी स्किन अपलिफ्ट दिखाई देगी, तभी हमारे ओपन पोर्स मिनिमाइज होंगे। फिटकरी में इतनी ताकत होती है कि ये हमारी स्किन को जवां रख सकती है और जो हमारे अनचाहे बालों की रूट्स हैं ना, ये उनको वीक करती है। इसलिए अनचाहे बालों से भी हमें बहुत आसानी से छुटकारा मिल जाता है। ठीक है जी फ्रेंड्स, फिटकरी थोड़ा हमारे स्किन को ड्राई करती है, हमारे चेहरे के ऊपर ड्राइनेस बिल्कुल ना आए और हमें फिटकरी के भी सारे गुण मिले, इसके लिए हम इसमें ऐड करेंगे चौथाई चम्मच के करीब नारियल का तेल। नारियल का तेल हमारी स्किन को ड्राई होने से बचाएगा क्योंकि ये हमारी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करेगा और ये चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करता है, एंटी एजिंग से भी भरपूर होता है। नारियल का तेल कितना ऐड कर रहे हैं? चौथाई चम्मच के करीब। फ्रेंड्स, अगर आप नारियल का तेल नहीं लेना चाहते तो आप यहाँ पर एक कैप्सूल विटामिन ई ऑयल का ले लीजिए अगर आप विटामिन ई भी नहीं लेना चाहते तो आप अपना यहाँ पर कोई भी फेवरेट ऑयल ले लीजिए, चाहे बादाम का हो या जैतून का हो। लेकिन अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आपने यहाँ पर कोई ना कोई ऑयल ज़रूर ऐड करना है। और अगर आपकी स्किन नॉर्मल है तो भी आपने इसमें ऑयल ऐड करना है। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप यहाँ पर एलोवेरा जेल ले लीजिए आधा चम्मच के करीब, ठीक है जी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी चुटकी भर हल्दी। हल्दी हमारे रंग को निखारेगी, हमारे चेहरे के ऊपर अगर pigmentation है उसको लाइट करेगी, चेहरे के कालेपन को दूर करती है, जिससे हमारी स्किन ग्लो करने लग जाती है। यहाँ पर आपने हल्दी की मात्रा का भी पूरा ध्यान रखना है, क्योंकि अगर हल्दी भी हमारे इस रेमेडी में ज़्यादा हो जाएगी तो ये हमारे चेहरे के ऊपर स्टेन छोड़ जाएगी, जिससे हमारा चेहरा डल दिखाई देगा, बेजान सा दिखाई देगा। आप सोचोगे कि अरे इसको तो हमने यूज़ किया था अपनी स्किन को खूबसूरत बनाने के लिए, हमारा चेहरा तो डल दिखाई दे रहा है। इसीलिए आप अगर हल्दी की मात्रा का ध्यान रखोगे तो आपको ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी नहीं है तो आप किचन वाली हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन आपने उसको भी चुटकी भर लेना है, ठीक है जी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी गुलाब जल। आपने इसकी एक पेस्ट तैयार करनी है, इतना गुलाब जल ऐड कर लेना है, ठीक है जी। फ्रेंड, ये बिल्कुल लिक्विड बनकर तैयार होगा। आपने इससे अपने फेस के ऊपर दो मिनट मसाज करनी है बिल्कुल लाइट हैंड से। बट इस रेमेडी का इस्तेमाल करने से पहले अपने फेस को साफ़ ज़रूर कर लीजिएगा। मैं भी अपने फेस को पहले साफ़ कर लेती हूँ। अपने फेस को साफ़ करने के लिए मैं गुलाब जल ले रही हूँ। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप अपने फेस को साफ़ करने के लिए कच्चे दूध का इस्तेमाल कीजिए। और अगर आपकी स्किन ऑयली है या आपकी स्किन नॉर्मल है तो आप गुलाब जल का ही इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है जी। फ्रेंड्स, रात को मैंने इस रेमेडी को इसलिए बोला है यूज़ करने के लिए क्योंकि हल्दी अपना हल्का हल्का रंग छोड़ ही देती है। रात को जब आप लगाकर सो जाओगे, मॉर्निंग में वॉश करोगे तो आपको इस रेमेडी के पूरे गुण भी मिल जाएंगे और आपकी स्किन के ऊपर किसी तरह का कोई स्टेन भी नहीं रहेगा, ठीक है जी। अब हम अपनी रेमेडी इस्तेमाल करेंगे। फ्रेंड्स, कॉटन ले रही हूँ, इससे मैं अपने फेस के ऊपर पहले इस रेमेडी को अच्छे तरीके से लगा लूँगी, फिर मैं मसाज करके दिखाती हूँ आपको कि आप किस तरीके से मसाज कीजिए। फ्रेंड्स, आपसे यहाँ एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ज़्यादा कीमती है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने रेमेडी लगाई है, अब मैं मसाज करूँगी उंगलियों की पोरों से। मैं हमेशा बताती हूँ कि जब भी आप मसाज करो तो उंगलियों की पोरों से करें, ताकि आपकी, आपने जो भी रेमेडी या इस्तेमाल किया है अपने फेस के ऊपर वो आपकी स्किन के अंदर चली जाए। आपकी स्किन यहाँ हिलनी नहीं चाहिए, क्योंकि जिस रेमेडी का इस्तेमाल हम डेली करते हैं, अगर हम डेली ही अपने फेस के ऊपर रगड़ रगड़ के मसाज करेंगे तो हमारी स्किन को नुकसान हो जाएगा, फ़ायदा नहीं होगा।
आपकी स्किन बहुत जल्दी लटकने लग जाएगी। फ्रेंड्स, आपसे यहाँ एक छोटी सी और रिक्वेस्ट है कि आप ये भी ज़रूर बताइएगा कि आप किस सिटी से मेरी वीडियो देखते हो, बहुत ही अच्छा लगता है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा, पास बने बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब मैं नई वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको बहुत ही आसानी से मिल जाए और आप ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो का बेनिफिट उठा पाएँ। फ्रेंड्स, आप इस रेमेडी को बनाकर फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हो, पंद्रह दिन ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। और इसको आप अपनी आंखों के नीचे भी ज़रूर लगाइए। अगर आपके डार्क सर्कल हैं तो इसके रेगुलर इस्तेमाल से आपके डार्क सर्कल जाने लग जाएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ एक बात और बोलूँगी कि अगर आपके डार्क सर्कल हैं तो आप इसमें विटामिन ई ऑयल ज़रूर ऐड कीजिए, क्योंकि विटामिन ई ना डार्क सर्कल को बहुत अच्छे तरीके से ख़त्म कर देता है। फ्रेंड्स, अगर आप चाहो तो इसके साथ आप एंटी एजिंग मसाज भी कर सकते हो। अगर नहीं करना चाहते तो आप इसको ऐसे ही लगाकर, जैसे आप एक क्रीम, नॉर्मल क्रीम लगाते हो ना, उस तरीके से लगा लीजिए और सो जाइए। लेकिन अगर आप एंटी एजिंग मसाज करोगे तो आपको इस रेमेडी के फ़ायदे दोगुने मिलेंगे। ठीक है जी। फ्रेंड्स, वैसे तो इस रेमेडी का इस्तेमाल हर स्किन टाइप के लोग कर सकते हैं। मैंने आपको बता दिया है कि अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आपने इस रेमेडी को कैसे तैयार करना है और अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आपने इसको कैसे तैयार करना है। बस वो लोग ही इस रेमेडी का इस्तेमाल ना करें जिनको इस रेमेडी में डाले के किसी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है, या तो वो पैच टेस्ट करके देखें उसके बाद ही इस्तेमाल करें। बस आपने इस तरीके से अपने पूरे फेस के ऊपर लगा लेना है और सो जाना है। फ्रेंड्स, मॉर्निंग में जब आप उठोगे तब आपने अपने फेस को वॉश करना है। वॉश करने के लिए आपने क्या लेना है, बेसन लेना है। और अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप यहाँ पर थोड़ी सी एलोवेरा जेल ऐड कर लीजिए और गुलाब जल से इसकी पेस्ट को तैयार करके अपने फेस को वॉश कर लीजिए। बट अगर आपकी स्किन ड्राई है या नॉर्मल है तो आपने बेसन लेना है, उसमें थोड़ी सी एलोवेरा जेल डालनी है और आधा चम्मच के करीब आपने हनी डालना है और इसकी पेस्ट को आपने कच्चे दूध से तैयार करके इससे अपने फेस को वॉश करना है। फ्रेंड्स, पंद्रह दिन भी अगर आपने इसका इस्तेमाल कर लिया तो आप अपनी स्किन के अंदर विजिबल चेंज देखोगे, आप अपने चेहरे को फ्लॉलेस होते देखोगे, spotless होते देखोगे, क्योंकि ये आपके दाग धब्बों को भी कम करेगा, आपके चेहरे को यंग बनाने में आपकी हेल्प करेगा, फाइन लाइंस रिड्यूस होने लग जाएंगी। आप यूज़ ज़रूर करके देखिए और अपनी फीडबैक भी ज़रूर दीजिए कि आपकी स्किन के ऊपर इसने कैसे रिजल्ट दिखाए हैं। ठीक है जी। देखिए फ्रेंड्स, मैंने रेमेडी लगा ली है, मुझे बिल्कुल भी फील नहीं हो रहा कि मैंने अपने फेस के ऊपर कुछ लगा रखा है, क्योंकि ये पूरी की पूरी हमारी स्किन के अंदर चली गई है। ऑयल है, अगर आपको लगता है कि ऑयल की वजह से हम सो नहीं पाएंगे तो आप इसको थोड़ी देर ऐसे लगाकर कॉटन से साफ़ कर लीजिए, बट वॉश मत कीजिए, फिर सो जाइए। मॉर्निंग में वॉश कीजिए, फिर रिज़ल्ट देखिए, आपकी स्किन माइंड ब्लोइंग होने लग जाएगी।
देख लीजिए फ्रेंड्स, वॉश करने के बाद रिज़ल्ट, माइंड ब्लोइंग रिज़ल्ट आया है। स्किन कितनी खूबसूरत दिखाई दे रही है, चमक देखिए स्किन के अंदर कितनी है। तो आप भी इस प्यारे से खूबसूरत से रेमेडी को यूज़ करें और अपनी स्किन को फ्लॉलेस, spotless, यंग बनाएं। तो फिर मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।